जैहिन दोस्तों, अगर आप Adventure के सौकीन है तो दिल ठाम के बैठिये क्योंकि आज हम लेके आये हैं एक ऐसे Adventure की कहानी जिसे सुन के आपे रॉंग टे खड़े हो जाएंगे और जिसके बारे में आपने स्ट पहले कभी नहीं सुना होगा दुनिया के सबसे बड़े सिखार Mount Everest को सर्फ करने की सुरुवात 1921 से ही हो चुकी थी लेकिन उसके चोटी तक कोई नहीं पहुँच पा रहा था और Everest की चोटी तक पहुँचने इतना आसान भी नहीं था क्योंकि वहां तक पहुँचने के लिए बेहत ही मुस्किल और खतरनाक हालातों से होके गुचरना पड़ता था क्योंकि 29-28 फीट के इस मंजिल के रास्ते में बहुत सारे मौत के दरवाजे हैं इस मिसल में कई लोग औसफल हुए कई लोगों ने अपनी जान गवा दी और बहुत सारे लोग का सव तो आज भी उस बरफिली चटानों के भीतर दवा पड़ा है जिसे आज तक वापस नहीं लाया गया लेकिन फिर भी साहस के सूर वीरों ने हिम्मत नहीं हारी और वो एवरेश्ट की चोटी तक पहुंचने का लागतार प्रयतने करते रहें इन कई साहस वीरों में से ही एक थे नेपाल के शेरपा तेंसिंग सन 1952 में नेपाल के शेरपा तेंसिंग के दिमाग पर एवरेश्ट को सर्व करने का जुनून सवार था तब स्वीजर लेंड के रैमंड, लेंबर और सेरपा तेंसिंग ने एवरेश्ट को सर्व करने का प्रयतने किया था लेकिन वो उसमें निस्फल सावित हुए थे 1952 में तेंसिंग और रैमंड लगवग पूरे एवरेश्ट पहार को चड़ गये थे लेकिन बेहत कठिनाईयों के चलते उनको एवरेश्ट की चोटी से महच एक हजार फुट की दूरी से ही वापस आना पड़ा मंजिल के इतने करीब होके भी वापस आ जाने का दुख उन दोनों को था लेकिन तेंसिंग ने हार नहीं मानी फिर से एक साल बाद सन 1953 में देंसिंग, साथ अंग्रेज और दो न्यूजिलेंड के परवता रोही के साथ एवरेश्ट का भियान के लिए निकल पड़े देंसिंग और एडमन हेंडरी के टीम ने पहार चड़ने के सुरुआत 9 अप्रेल 1953 को की बरफिले रास्ते, माइनस में टेंपरेचर, भीम नदी, कभी भी तूट पढ़ने वाली शीलाएं और बरफिली खाईयों के बीच वो लोग एक के बाद एक कैम्प बनाके अपनी मंजील के करीब बढ़ते रहें लगभग 20,000 फुट की उचे तक पहुचने के बाद, एक छोटी सी दरार को पार करने के लिए हेंडरी ने डाइव लगाई लेकिन उनके भार के कारण बर्ट की चट्टा माँ से खिसक गई और वो हमेशा के लिए उसमें दबने ही वाले थे कि पीछे से समय रहते तेंसिंग ने रसी फेकी और हेंडरी ने उसे पकड़ के अपने प्राण बचा लिए अगर तेंसिंग ने वो रसी ना फेकी होती तो हेंडरी उस वक्त अपने जीवन से हाथ हो बैठते खेर Edwin Henry और Tensyn के टीम धीरे धीरे एवरेश्ट की चोटी से निजदिक आते रहें उन से पहले चड़ाई को पूरी करने वाली Charles Ivan की 9 सभ्यक एक टीम थी जो Tensyn की टीम से पहले एवरेश्ट को चड़ने वाली थी अगर किसी कारण इवांस की टीम एवरेश्ट पे चड़ने को नी सफल हो या फिर चड़के वापस आ जाए उसके बाद ही टेंसिंग की टीम को आगे बढ़ना था हैंडरी और टेंसिंग की टीम ने लगवग आधे से उपर परोत को सर्फ कर लिया था एवरेश्ट की चोटी से पहले आने वाली ये आखरी चोर सबसे खतरनाक माना जाता है जहां तक पहुंचते पहुंचते कई लोगों ने आखरी में अपनी जान गवाई है एक तरफ इवांस की टीम इन से पहले आगे बढ़ रही थी और 26 माई के दिन माउंट एवरेश्ट की सिखर से वो लोग सिर्फ 300 फिट की दूरी पे थें लेकिन इवांस और उनके साथ ही बहुत ठक चुके थें उनके सरीर ने जवाब दे दिया था उनमें अब एक कदम भी आगे बढ़ाने का होसला नहीं था और वो चोटी से सिर्फ 300 फिट की दूरी पे वापस लोट गए यहां पे दिहास किसी और के नाम पे ही लिखा जाने वाला था इवांस की टीम के पीछे लोटते ही अब टेंसिंग और हैंडरी की टीम को आगे बढ़ना था रात में सोने के बाद सुबह टेंसिंग और उनकी टीम ने अपने मंजिल के तरफ कदम बढ़ाएं ताप मंग माइनस 27 डिग्री सेल्जियस था परिस्टिती बहुत कटिंग थी फिर भी इन सासियों ने हिम्मत नहीं हारी वो कुद्रत और अपने सरीर की कठी नईयों का सामना करते करते एक के बाद एक कदम आगे बढ़ाते गएं और सुबह के 9 बजे तक वो लोग दक्षिट सीखर तक पहुंचे धीरे धीरे ऑक्सीजन खत्म हो रहा था और उनके पास अब अतना आक्सीजन भी नहीं था कि वो इस पूरे अभियान को ठीक से खत्म कर सकें तेंसिंग की गतीद धीमी हो रही थी अब उनके पाँ धीरे धीरे भारी हो रहे थे कुछ ही यही हाल हैलरी का भी था हैलरी ने तेंसिंग के तरफ देखा उनको कुछ समय के लिए रोका और उनके ऑक्सीजन के नली को साफ किया क्योंकि उनको सांस लेने में भी तकलीफ हो रही थी वो लोग एक के बाद एक ऐसे आने वाली कठिनयों को मात देते रहें और अपने कदम एवरेश्ट की चोटी तक बढ़ाते रहें और आखिर में 29 मैं 1953 के दिन सेरपा, टेंसिंग और हैंडरी का नाम इतिहास में तरज हो गया जब वस्वर 11 बच्चे 30 मिनट पर दुनिया के सबसे उची चोटी 29,28 फीट यानी 8,848 मीटर के उचाई पर पहुँचे तब उनकी खुसियों का कोई ठीकाना नहीं था ये एवरेश्ट के चोटी के कुछ रियल वीडियोस है जो इनसान को मगन मुग्ध करते हैं इस तरह विस्वर के लिए तुर्गम, एवरेश्ट का सिखर, नेपाल के सेरपा, टेंसिंग और नियूजिलेंड के एडमन हैंडरी ने शेर कर लिया और इस तरह इंसानियत ने और एक कुत्रती विशंता को प्रास्त कर दिया आज के लिए सिर्फ इतने ही, अगर आपको ये डॉकमेंटरे अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और सेर जरूर करें ताकि ये वीडियो आपके करीबी लोगों के पास पहुंचे साथ ही साथ इस चैनल को भी सबस्क्राइब करें ब्लूस के साथ पेल आइकन दबा दे ताकि आपको नॉलिजेबल वीडियो हमेजा मिलती रहे तो मिलेंगे आपसे फिर अगले इंट्रेस्टिंग और नॉलिजेबल वीडियो के साथ तब तके लिए जयाए हिंद